Hello everyone, welcome back to my channel Kusum home cooking. तो आज हम बनाने जा रहे हैं hotel style paneer ki sabji की recipe. ये सब्ज़ी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है और इसे बनाना भी बहुत ही आसान है। ये एकदम जल्दी से बन के तैयार हो जाता है। तो अगर कोई सब्ज़ी ना हो तो paneer की इस तरीके की सब्ज़ी बनाएंगे तो ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगेगा। तो आज हम इसको होटल स्टाइल में बना रहे हैं, तो video को लास्ट तक देखिएगा और जो लोग हमारे चैनल पर नए हैं वो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। तो चलिए इस मज़ेदार सी recipe को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मसाला तैयार कर लेते हैं। उसके लिए हम यहाँ पे लहसुन ले लें दस बारह। लहसुन ज़्यादा लेने से ही इसका टेस्ट अच्छा आता है। अब टू टेबल स्पून गोटा धनिया ले रहे हैं और दो सूखी मिर्च लेंगे, जीरा और गोलकी ले लेंगे और ले लेंगे गरम मसाला। अब इन सबको पानी डाल के पेस्ट तैयार कर लेंगे। एकदम फाइन पेस्ट बनाना है इसका। तो ये देखिए हमारा जो फाइन पेस्ट है वो बन के एकदम तैयार है। तो अब चलते हैं paneer फ्राई करने के प्रोसेस में। तो हम यहाँ पे ले रहे हैं कढ़ाई और उसमें थोड़ा सा तेल डाल देंगे। उसके बाद हम यहाँ पे ले रहे हैं paneer, इसको सावधानी से इसमें डाल देंगे और paneer और paneer को हम थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे। थोड़ा सा गोल्डन लाइट आने तक इसको हम फ्राई करेंगे। तो paneer को फ्राई करने से ही इस सब्ज़ी में टेस्ट अच्छा आएगा। आप चाहे तो ऐसे भी डाल सकते हैं, लेकिन ये सब्ज़ी में paneer को फ्राई करना ज़रूरी है। तो ये देखिए हम यहाँ पे इसको फ्राई कर ले, इसको, इसको होटल स्टाइल में बना रहे हैं इसलिए हम यहाँ पे इसको फ्राई कर रहे हैं। तो ये देखिए paneer हमारा अच्छी तरीके से फ्राई हो गया है। तब इसको निकाल लेते हैं अच्छी तरीके से। उसके बाद उसी तेल में हम डाल देंगे थोड़ा सा जीरा, उसके बाद डाल देंगे तेज़पत्ता और दो बड़े साइज़ के प्याज को रफली चॉप करके डाल देंगे इसमें और इसको मीडियम फ्लेम पे दो तीन मिनट तक फ्राई कर लेंगे। तो ये देखिए जो प्याज है वो थोड़ा सा गोल्डन फ्राई हो गया है, तो इसको थोड़ा सा और फ्राई कर लेते हैं ताकि इसका टेस्ट और अच्छा आएगा। तो ये देखिए जो प्याज है वो कंप्लीट फ्राई हो चुका है। एकदम इसी तरह का फ्राई प्याज चाहिए हमको। तब हम इसमें डाल देंगे मसाला जो तैयार करके रखे थे। उसके बाद इसमें डाल देंगे वन टेबल स्पून हल्दी पाउडर, स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे। उसके बाद इन सबको अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे और कम से कम दो तीन मिनट तक इसको फ्राई कर लेंगे। उससे पहले हम यहाँ पे टमाटर डाल दे रहे हैं। टमाटर को साथ में डाल के इसको अच्छी तरीके से फ्राई कर लेंगे। तो इसको कम से कम दो मिनट तक फ्राई करेंगे मीडियम फ्लेम पे। तो ये देखिए मसाला फ्राई हो रहा है। बीच में ही हम इसमें कस्तूरी मेथी डाल देंगे और इसको भी फ्राई कर लेंगे साथ में। कस्तूरी मेथी से इसमें ज़्यादा अच्छा टेस्ट आता है तो आप लोग भी ज़रूर डालिएगा। तब इसमें हम डाल दे रहे हैं आधा छोटे चम्मच आमचूर पाउडर और इन सबको भी फ्राई कर लेंगे। आमचूर पाउडर से इसमें अच्छा टेस्ट आता है। तो ये देखिए जो मसाला है वो कंप्लीट फ्राई हो चुका है। आप देख सकते हैं इसमें तेल छोड़ रहा है। तब इसी में हम डाल देंगे थोड़ा सा पानी। आपको जितना ग्रेवी पसंद हो आप उस हिसाब से इसमें पानी डाल सकते हैं। अब इन सबको अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। इसमें थोड़ा सा उबाल आ जाए तब हम इसमें डाल देंगे paneer जो फ्राई करके रखे थे। उसके बाद ये जो मज़ेदार सब्ज़ी है वो बन के एकदम तैयार है। तो ये जो सब्ज़ी है ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। आप इसको रोटी, पराठा या पूड़ी के साथ खा सकते हैं। ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो ये जो सब्ज़ी है वो एकदम कंप्लीट बन के तैयार है paneer का। तो अगर ये paneer का सब्ज़ी की recipe आपको पसंद आए तो हमारे video को लाइक, कमेंट, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो मिलते हैं आपसे अगली video में।